वाहिगुर जी का खाल सा वाहिगुर जी की फते गुरु प्यारी साथ संगर जी अज सत्गुर जी दी रह्मत नाल तान तान श्री गुरु गोवन सिंग माराज जी दे तापस्थान सचखंड सिरी हेम कुंट साहिव दे दर्शन कारन दा सुपागा समा प्राप्त होया ते मेरा मन कीताप जी दिनाल भी एथ होंदा इते आस ते सस्थान दी विचार संजी करा ये गुरु गोवन सिंग मारा जी दा प्रातन ता पस्थान है उत्रा खंड वाला हे टिकाना हेम कुंट जुगां जुगां जुगांतरां तो महां पुरुखां महां तपस्थान प्रभू संग लेव जोडन वाल्यां दी तपोपो मी रहाए सदियां पहला बर्फाना लदियां पहाड़ी चोटियां दे एन बिचकार इस स्रोवर दे कंडे अनेकां गुफामा हुंदियां सन जिते रिशी मुनी तपसवी बैठके कुदर्त दिगोद विच प्रभूदा सिमर्न कर दे हुंदे एवी इतियास भी चाया के गुरु गोवन सिंग जी ने पिछले समय इसे स्थान उपर एक गुफा विच रह के तप कीता सी इस पवित्र पावन कुण्ड विच आजकल भी जातरू प्रभू प्यार दी लेववाडे पिशनान कर दे हन जातरपा में बहुत कठन है पर हर साल लखान दी गिन्टी विच उद्धनी संगता जून में ही ने तूं अपनी जातरा करन वास्ते ये थे पहुंच दियाने श्री हेमकॉंट साहिवों पुवित्र तपपुमी है जित्धे कलंगीतर पात्षा जी गुरु गोवन सिंग साहिव ने बहुत लंबा समा अकाल पुरुख वाह गुरुदे सिमरन विच अपनी लेवजोडी आप लिख देहन अब मैं अपनी कथा बखानो तब सादत जेह विद्म होयानो हेमकॉंट परवत है जहां सब्त सरेंग सोब्त है तहां बचेतर नाटक विच गुरु गोवन सिंग जी आप अपनी जीवन दी कथा बयान कर दे लिख दे हन के जिते हेम कुंट परवत है उते ही सब्त सरिंग नाम दा पहाड है इदा पावे है के सत पहाड़ियां दे विचाड़े किरिया होया हमाल लेदी तार विच बदरी निरैन दे कोल इस पहाड़ दा नाम हुन सब द्रिंग है ये थे ही पांड़ राजे ने जोक कमाया सी एस स्थान ते गुरु जी ने अकाल पुर्ख दी तपस्या ते साद न कीती जदों गुरु गोवन सिंग जी ते अकाल पुर्ख एक रूप हो गए ता काल पुर्ख ने परसन हो के अग्या कीती तांगुरु गोवन सिंग जी ने कल जोग विच गुरु तेग बहादर जी दे कर बाता गुजर का और जी दी पावन को खोपटना साह भिखे अब तार तार न कीता कलंगी तर पात्षा दी जगत फेरी ते सिक संगताने उना दी विचारता रा उना दी कुरुबानी नू पढ़िया सुनेया ते उना दी कुरुबानीया नू जाद कीता तां जिते जिते गुरु सावदा हुकम सी चरन पाए उना थामा नू भी लबया परजगल करने या सिरी हेमकुंट साहिव दी करंगी तर पात्षा दी जगत फेरी ते सिखाने इठार मी सदी विच बहुत ज़ादा जोर दिता जदो जहद विच रुजे हून कारन इस्तपव मी दे दर्शन करन ते निशान साहिव कैम करन दा टैम बहुत कट मिल्या सी महरजा रंजी सिंग दी अगवाई हेट विशाल राज स्थावत होया तकई से ख्रियास्ता बन गया इस तपवपु मी दी खोज ते जात्रा दा सिल्सला भी शुरू होया सबतो पहला आपाई संतोक सिंग जी ने सूर्ज परकाश ग्रंत विच इस तपवपु मी दा विस्थार नार बर्नन कीता ते हेम कुंट सबत सरिंग दी जात्रा करके इस तपवपु मी दा बर्नन कीता पहला पंडत तारा सिंग नरोत्म ने अपनी रचना गुरतीरत संग्राय विच इस दा जिकर कीता ते विचे तर नाटक दियां मुडलियां तो कंदेदार ते इस स्थान दी खोज शुरू कीती फिरोणा ने पार्ति गरंथा विचो पांडू राजे ने जिथे तप कीता सी पांडू केश्वर्ष स्थान बारे जानकारी लेके बाद विच आप हेम कुंट सबत सरेंग दे उस स्थान ते पुंचे जिथे दुस्ट दमनने तप कीता सी हेम कुंट सत पहाडियां दी तपोपु मी ते दुष्ट दमन दी यादगार थे निशान साहिब चे लौण वाड़े पहले व्यक्ती संत सोन सिंग जी टीरी वाड़े होई ने संत सोन सिंग जी टीरी वाड़े ने पहली वार 1922 ये स्ताप स्थान उपर पहुँच के जातरा कीती फिर हर साल आउन लगे ते संत सोन सिंग जी ने ही निशान साहिब लौण अते जादगार स्थाप्त करन दा जातन अरंब्या संत सोन सिंग जी दा मेल सन 1925 विच पाई वीर सिंग जी नाड़ होया ता आप जी ने हेम कुंट सब्त सरिंग दी कीती जातरा है ते गुर्दवार साहिव स्थाप्त करन निशान साहिव लौण दी इच्छा परगट कीती पाई वीर सिंग जी ने पारियोत शाब खाया ते हर तरह दी मदद कीती गुर्दवार सहव दी पावन बीड रुमाला सहव मंजी सहव गुर्दवार सहव दा जुरूरी समान वशान्या वरतन कुझ पुस्तका ते एक तंबु आद पाई वीर सिंग ने लेके दिता जदो कि ते अमर्तसर सहीब जाओं ता लारंस रोड ते पाई वीर सिंग सदन भी बनेया हुए है सुनेया है ते दास ने दर्शन भी कीते ने कि हेमकुंड सहीब जिस तरह स्थान बनावना सी पाई वीर सिंग जी ने पहला उते हुदा नक्षा तियार कीता पाई वीर सिंग जी ने समान लेके दिता ता ये थे स्थान दा काम काज शुरूफ हो गया अगास्त उनिसो शत्ती विच संत सोन सिंग जी टीरी वाल्या ने गुर्द्वर सिंग जी शुरूफ कीती तेन मीन्य विच दास वाई दास फुट दा एक कमरा ते तेन फुट दा वरंड़ बन गया पामे बहुत जादा अंकड़ां दे बाबजूद संत जी ने संगतां दे सह जोग नाल इस महान कारजिनू ने पड़े चाड़िया अगले साल उनिसो सेंती विच संत जी फिर हेमकुंट सह पहुंचे यस बार ओ गुरूगरां सहब दी पावन बीड गुर्द्वारे दे होर समान दे नाल पहुंचके उनाने गुरुगरान सहीदा परकाश उन्नीसो सेंती विच गीता सी ते नाल नाल निशान सहीद वी चला दता परकाश बाले दिन गुरुदा लंगर अतोट बरताया गया इस तपो पुमी ते संगत भी बहुत गिंती विच आई संत सोन सिंग जी तेरां फरवरी उन्नीसो उन्ताडी नू अकाल पुरुख दे चरना विच जाब राजे पर इस तो पहला अस्थान दी सेवा संबाल गुरुमख प्यारे बाबा मोधन सिंग जी जो एक फौज दे विच हवालदार हुंदे सी उन्ना नू ते महापुरुख संथ ठंडी सिंग जी नू सौंपके गए हवलदार बाबा मोधन सिंग जी या ते महापुरुख संथ ठंडी सिंग जी ने सेवादा कार्ज बड़ी शर्दा उत्षा लगंदे ना लग्यत हो रहा जातरा ते उन वाड़ी संगतली रस्ते विच बहुत सारे प्रवंद कीते गोविंद काट गोविंद ताम गुर्दर सहीब भी बनाए तांके जातरुए थे ठैर सकन लंगरदा भी प्रवंद उचेचे ताउरते कीता जातरा ली हर साल लखा संगता हेमकुंट सहीब जान लगपन्या हवलदार मोधन सिंग जी ने सन उन्सो सथ विच फिर एक सत्म इंबरी गुर्दवारा सिरी हेमकुंट सहीब ट्रस्ट बनाया एस तरह सिरी हेमकुंट सहीब अते सस्थान अन सबंद सस्थान ते गुर्दवार यांदा प्रवंद ट्रस्ट दे अधीन आगया ते अज भी इसन ट्रस्ट ही चला रहा है